हेलो फ्रेंड्स मानिखिल कुमार एक बार फिर आप सभी का स्वागत करता हूं आपकी अपनी यूट्यूब चैनल सीजी प्यासी इपार्चाला में सीजी प्यासी इपार्चाला में आज कुमार टॉपिक है 36 गड़ करेंट अफेल जिसमें हम चर्चा करने वाले हैं ग्यारा से लेके 20 जुन तक के 36 गड़ के सारे इंपोर्टेंट करेंट अफेल्स पर चली शुरू करते हैं देखिए पहले नंबर पर है आपका कौशल्या माता मंदिर कौशल्या माता मंदिर कौशल्या जो की राजा दसरत की पतनी और भगवान स्री राम की माता जी है ठीक है इस मंदिर का जो निर्मान है इस मंदिर का निर्मान आपके सोमवन से शाष्कों के द्वारा आठीवी से नवी सदी के आसपस कराया गया था ठीक है प्रदेश के सोमवन से शाष्कों के द्वारा इन कौशल्या माता मंदिर का निर्मान आपके आठीवी से नवी सदी के आस जो भी संतिय जो भी व्यक्ति इनकी जन्म तिथी से संबंदित उचित शोद पत्र या उचित साक्ष प्रस्तूत करेगा उसे 11 लाक रुपे की राशी प्रदान की जाएगी ठीक है तो इस संबंदित आपके भारत की विभिन जगों से संबंदित काफी प्रविष्टिया आया जाना था ठीक है लेकिन लॉकडाउन के कारण और आपके कोरोना संत्रमान के कारण जो लॉकडाउन हुए उसके कारण ये समागम जो है वो इस्थाकित कर दिया गया ठीक है तो फिलहाल अभी उनके जन्म तिती से संबंदित आपकी जानकारी अभी सामने नहीं आई है लेकिन ध्यान दीजेगा यह जो हमारे कौशल्या माता का मंदीर है दावा किया जा रहा है कि देश का एक मात्र कौशल्या माता का मंदीर हमारे 36 गड़ में इस्तित है सोम वजशे शाचकों के द्वारा आठवी से नवी सदी के आसपास निर्मित देश का एक मात्र कोशल्या माता का मंदिर हमारे प्रदेश के राइपुर जिले के चंदखुरी में मौजूद है ठीक है नेक्स्ट देखिए राज्य की एक लोती त्री मुखी सूर्य प्रतिमा जो की मौजूद है आपके बारसूर दंतेवाडा में दंतेवाडा जिले के बारसूर में आपका राज्य का एक लोता त्री मुखी यानि तीन मुख वाला सूर्य का प्रतिमा मौजूद है समझेगा, यह जो आपका त्रीमुखी सूर्य प्रतिमा है, यह आपके खुले आस्मान में एक पेड़ के नीचे आपका रखा हुआ है, देखिए, यह जो आपका त्रीमुखी जो आपके सूर्य के प्रतिमा है, यह एक मंदिर में इस्थित था, मंदिर जो की धरासाही होने के कगार में था तो ग्राम वासियों के द्वारा इस त्रीमुखी सूजय की प्रतिमा को बाहर ला करके एक कुसम के पेड़े के नीचे रख दिया गया समय बितने के साथ साथ जो मंदिर है वो मंदिर आपके टीलों में परिवर्तित हो गया धरा साही होके वो टीले में परिवर्तित हो गया जबकि यह जो मुर्ति है यह आज भी उस कुसम के पेड़े के नीचे आपका इस्थापित है यह जो मुर्ति है यह तीन मुख वाला आपके साथ गोडों के रथ पर सवार एक प्रतिमा है जो आपका जो गोड़े के रथ है उस पर आपके सूर्य देव आपकी विराजमान रहते है तो उसके आधार पर यह जो आपके प्रतिमा है इसे सूर्य प्रतिमा होने की दावा किया गया है ठीक है देखिए ये जो आपका साथ घोडो के रत वाला जो त्री मुखी आपका सूर्य की प्रतीमा है ये राज्य की एक लोगती आपकी सूर्य की प्रतीमा है जिनके तीन मुख है इस्थानिय आधिवासियों के द्वारा इस आपके सूर्य की प्रतिमा को आपका इस्थानिय देवता तमान गुडी ठीक है तमान गुडी के नाम से जाना जाता है प्रदेश के जो ग्रामिन है उन्हें इस्थानी देवता तमान बुडी के नाम से पुकारते हैं जो की गाव की रक्षा करते हैं ठीक है जो की उस छेत्र में उन गाव के लोगों की और उस गाव की रक्षा करते हैं ठीक देखे ये जो आपका सूर्य की प्रतीमा है इसका भी जितने भी आपके इस्थापत्य कल्या के जो उधारन है, वो इन्हीं भी ये आपके सभी के सभी चिंदग नागवंशी शाष्कों के द्वारा निर्मान किये गए थे, जिसे 32 मंदीर, आपका चंदरादित्य मंदीर, बड़े गणेश की प्रतीमा, ठीक है, ये सारे के सारे मं इस प्रतीमा से समबंदित नहीं लिया जा रहा है, आर्किलोजिकल सर्वे ओफ इंडिया के द्वारा हमारे प्रदेश में जो 32 मंदीर है, आपके बड़े गणेश की प्रतीमा है, चंदरादित्य मंदीर है, उन्हें सम्रक्षन प्रदान किया गया है, लेकिन ना ही आर्किल गोपिनाथ मंदिर के आउशेश, देखिए, महानदी उडिसा में, महानदी उडिसा में मिले है आपके गोपिनाथ मंदिर के आउशेश, देखिए यह हमारे 36 गड़ से संबंधित current affair नहीं है, लेकिन फिर भी important है, क्योंकि हमारे 36 गड़ से होकर बहने वाली जो सबसे बड़ी नदी है, महानदी, जिसे 36 गड़ की जीवन रिखा कहा जाता है, महानदी जो 36 गड़ से होकर प्रवाहित होती है और आपके इंटर करती है आपके उडिसा में और जाके बंगाल के खाड़ी में गिरती है, तो इसी महानदी, उडिसा में आपके इस महानदी में आपके गोप या आतलु साल पूराना एक मंदीर हैं जो की पद्मावति गाउँ ट प्यकर इस उडिशा जिले के नयागर्ड आपका जिला के पद्मावतिteen गाउं में यह आपको क्फिनात मंदीर这是 फित ठा ठीकर लेकिन बर्श 1933 में ये जो आपका महा नदी है महा नदी की जो आपकी धारा है उसकी दिशा बदली ठीक है महा नदी का जो आपका जिस दिशां प्रवाह होती है तो उसने अपना दिशा बदल दिया और पूरा का पूरा यह जो आपका पदमवती गाव है वो इस नदी के अंदर समा गया और इस गाव के साथ साथ यह मंदिर भी उस नदी में समा गया लेकिन अभी हाल फिलाल में आपका जो महा नदी है इसके जल इसतर कम हुआ और जल इस तर कम होने से यह आपका गोपिनात मंदिर का जो उपर का जो आपका आउशेश वो दिखाई देने लगा है ठीक है तो गोपिनात मंदिर के आउशेश किस नदी से प्राप्त हुए महा नदी से प्राप्त हुए किस राज्य में है उडिसा राज्य में है ठीक है, next देखिए, James and Jewelry Park, James and Jewelry Park, प्रदेश का पहला James and Jewelry Park इस्थापित किया जाएगा आपके देवेंदर नगर रायपूर में, ठीक है, रायपूर जी लेके देवेंदर नगर में आपके 10 एकड भूमी पर, 10 एकड भूमी पर आपके James and Jewelry Park इस्थापित किया जाएग जा रही है जिसका विद्रो क्रिशी उपज मंडी की वैपारी अभी फिलाल कर रहे हैं लेकिन याद रखिएगा कि हमारे प्रदेश का पहला और देश का चौथा जेमसें जुलरी पार्क किस जिले में इस्थापित किया जाएगा ठीक है देखिए तो यह प्रदेश का पहला और देश का चौथा भारत में आपके मुंबई, कोलकत्ता, सूरत इसके बाद जो है हमारे 36 गड़, 36 गड़ में आपके चौथे नंबर पर आपका देश का बड़ा आपका जेमसें जुलरी पार्क इस्थापित किया जाएगा अभी इस्थापित किया नहीं है कि एवल भू पी नरसी है राव को ठीक है पी वी नरसी है राव इन्हें आपका प्रदेश का PCCF वाइल्ड लाइफ नियुक्त किया गया समझिएगा यहां ब्रैकेट में क्या लिखा हुआ है वाइल्ड लाइफ देखिए हमारे प्रदेश के वरतमान में जो PCCF है वो अभी भी आपके राकेश चतुरवेदी जी ही है ठीक है राकेश कुमार चतुरवेदी जो हमारे प्रदेश के वरतमान के PCCF principal chief conservator of forest या आपके प्रधान मुख्य वनसम रक्षक आपके राकेश कुमार चतुरवेदी जी वरतमान में है ठीक है लेकिन यहां ब्रैकेट में क्या लिखा हुआ ह देखिए एक तो पूरे के पूरे 36 गड़ के जो overall आपके PCCF वो है आपके राकेश कुमार चतुरुवेदी जी इसके अलावा जो आपके PCCF है वो department wise जी बटे रहते हैं ठीक है PCCF wildlife, PCCF work planning, PCCF trading and commerce ऐसे अलग-अलग department के भी PCCF बटे रहते हैं ठीक है तो उसमें से जो wildlife है जो हमेशा अगर आप news देखेंगे तो आपको एक राकेश चतुरुवेदी जी का नाम दिखता और एक अतुलकुमार शुकला जी का नाम दिखता ठीक है प्रकेट में वन्ने प्राणी दिया रहेगा तो उस वन्ने प्राणी में आपको PV नर्सी राव लगाना है ठीक है दोनों में अंतर है आप 36 गड़ फॉरेश डिपार्टमेंट की वेबसाइट में जाके चेक कर सकते हैं आपको अलग-अलग PCCF उसमें उनके नाम मिल जाएं ठीक है नेक्स्ट देखिए मुख्यमंत्री सचीव न्युक्त किया गया है आपके कोमल सी परदेशी को आपके मुख्यमंत्री भुपेश बगेल जी का सचीव यानि सेकेटरी न्युक्त किया गया है नेक्स्ट देखिए सहीद गणेश कुंजम जो की हमारे प्रदेश के कां जो एरिया है लद्दाक जहां पर मौझूद है आपका अक्साई चीन वाले छेतर में आपके भारत और चीन के सेना के मद्दे एक हिंसात्मक जड़प हुई थी जिसमें हमारे भारत के कुछ सैनिक सहीद हुए थी तो उन सहीद सैनिकों में हमारे प्रदेश के गणेश कुंज भी आपके शहीद हुए ठीक है जो आपके भारत चीन के मद्दे जो आपकी गलवान घाटी जो मौझूद है आपके अक्साई चीन वाले छेतर में वहाँ पे एक हिंसात्मक जड़प हुई थी उसमें हमारे प्रदेश के भारती सैनिक गणेश कुंजम शहीद हो गए ठीक ह प्रदेश सरकार इंगलिश मीडियम के स्कूलों को भी आपका संचलित करेगी देखे अभी प्रदेश सरकार द्वार नेड़न लिया गया है कि अंग्रेजी माध्यम के 40 स्कूल आपके पूरे प्रदेश भर में इस्थापित किये जाएंगे यह जो इस्कूल है यह दिल्ली भी आपके गवर्मेंट इसकूल है उसे इंगलिश मीडियम बना दिया गया है ठीक है वहाँ पर क्या होता है कि जो प्राइवेट इसकूल है उसके फीस काफी ज्यादा रहते है इसलिए हर कोई आपके प्राइवेट इसकूल में अपने बच्चों को नहीं पढ़ा सकता प् पर हमारे प्रदेश सरकार के द्वारा भी आपका अंग्रेजी माद्यम के 40 इसकूलों की इस्थापना की जाएगी जिसमें कख्छा पहली से लेके 12 तक की निश्यूल को सिक्षा प्रदान की जाएगी इससे संबंदित जो आवेदन है या भी 20 जून से आपकी इसके इसकूल है यह इस्थापित किया जाएगा आपके राइपूर जीले के धरमपूरा में आपका प्रदेश का पहला सास के इंग्लिस इसकूल इस्थापित किया जाएगा ठीक है नेक्ष्ट देखिए नेक्ष्ट है आपका बोड़ा जो की आपके बस्तर वाले छेत्र में साल के जो व्रिक्ष है, साल के व्रिक्षों के नीचे पहली बारिष के बाद उगता है, बोड़ा जो की एक खाद्यपदार थी है, बोड़ा और कुट्टु जो की पहली बारिष के बाद जंगलों में उगते हैं, तो यह जो बोड़ा है, यह आपके साल के व्रिक्षों के नीचे यहीं सालवनों में पहरी बारिस के बाद उगता है यह जो आपका बोड़ा है यह बहुतायत में मिलता है आपके सर्गी जंगल कोंडागाव जीले में इसी जो सर्गी जंगल है इन सर्गी जंगल में आपका यह बोड़ा बहुतायत में मिलता है ठीक है देखिए लगूवन उपजों की आपकी नियुंतम समर्थन मुल्य पर खरीदी आप सभी को मालूम है जैसे कि continue अपडेट हो रहा है लाश्ट करेंट अपयर में हमने देखा था कि प्रदेश सरकार के द्वारा 25 लगूवन उपजों की खरीदी नियुंतम समर्थन मुल मुल्य पर की जाएगी ठीक है 25 लगूवन उपज हम देख चुके है इन 25 के अलावा है आपके वन तुलसी बीच वन जीरा बीच इमली बीच बहेडा कचरिया हर्रा कचरिया और आपका नीम बीच ठीक है तो यह 25 और आपका एच्छा है 31 इन 31 लगूवन उपजों की खरीद 19 जुन 2020 ठीक है 19 जुन 2020 को इस मुख्य मंत्री सुगम सड़ा की योजना का सुभारा में किया गया है यह जो आपका मुख्य मंत्री सुगम सड़ा की योजना है इसका मुख्य उद्देश सास्किय भवन सास्किय कार्याला एवं सारवजनिक इस थलो को 12-18 सड़कों से जोड देखिए आप सभी को मालूम है कि हमारे प्रदेश में अभी वर्तमान में आपका प्रधान मंत्री सड़ा की योजना, प्रधान मंत्री ग्राम सड़ा की योजना ऐसे चल रहा है लेकिन यह क्या है यह मुख्य मंत्री सुगम सड़ा की योजना है जो मुख्यता सास्किय भवन सास्किय कार्यले एवं सारवजनिक इस्थलों को बारामासिस सवसड़कों से जोडने के लिए ये प्रारब किया गया है देखिए इस साल इस सब मुख्य मंत्री सुगम सड़क योजना के अंतरगा आपका इस साल 200 करोड रुपए का व्याई किया जा रहा है जिसमें आप किया 1116 कार्य पूर्ण करने का लक्ष रखा गया है अब ये कार्य क्या है 1116 कार्य ये तो फिलाल पता नहीं लेकिन इस साल 200 करोड रुपय का व्याय करके 1116 कारे पूर्ण करने का लक्ष रखा गया है इस मुख्य मंत्री सुगम सड़क योजना के अंतर कर Next देखिए हाथियों की संख्या में व्रिद्धी हाथियों की संख्या में व्रिद्धी उन्ही हाथियों के मृत्यों के कारण ही आपके जो PCCF Wild Life अतुल कुमार शुकला है उन्हें हटाया गया है और आपके पीवी नरसी राव को आपका PCCF Wild Life मनाया गया है तो इसी समय आपकी वर्वी भाग के द्वरा एक आकड़े जारी किये गया है कि हमारे प्रदेश में जो हाथियों की संक्या है पिछले 10 वर्षयों में 225 से बढ़कर हो गई है 250 इसे थोड़ा से याद रखना है देखिए प्राचीन सिक्का प्राचीन सिक्का ये प्राप्त हुआ है आपके बिर्जारपूर ग्राम पंचायत धमधा दुर्ग से धमधा दुर्ग में आपका जो बिर्जापूर जो आपका ग्राम पंचायत है वहाँ पे एक तालाव के गहरी करण के दौरान एक सिक्का प्राप्त हुआ है ठीक है एक सिक्का तालापके गहरी करण के दोराण प्राप्त हुआ है जिसे प्रतम द्रिष्टेताया देखने पर वो जो सिक्का है उम्मध्यकानिक भारत में प्रचलित सिक्का प्रतीत हो रहा है फिलहाल इस सिक्के को आपके संस्कृतिक विभाव को सौब दिया गया है अत्याधुनिक पसुचिकित साल है यह आपका खोला जाएगा आपके जंगल सफारी राइपूर में और आपके कानन पेंडारी बिलासपूर में ठीक है अत्याधुनिक यानि हाइटेक जो आपके एनिमल जो हॉस्पिटल है यानि अत्याधुनिक जो आपके पसुचिकित सा यह दो इस्थानों पर खोले जाने की घोशना प्रदेश सरकार के दोरा की गई है एक है आपके जंगल सफारी राइपूर में और दूसरा है आपके कानन पेंडारी बिलासपूर में ठीक नेक्ट देखिए राम वन गमन पत राम वन गमन पत जो की हम देख चुके हैं पिछले की 9 इस्थानों को विक्सित किया जाएगा तो इसी 9 إस्थानों को connect करता हुआ आपका 230 km लंबा सड़क बनाया जा रहा है ठीक है प्रदेश सरकार के दोरा एक कार्य योजना एक कार्य योजना तयार किया गया है उस कार्य योजना के अंतरगत लगबग 135 करोड रुबे की लागत से आपका 2260 किलोमेटर लंबा सड़क बनाया जा रहा है इस 2260 किलोमेटर जो आपकी सड़क है उसमें से 748 किलोमेटर सड़क आपके नेशनल हाईवे के रूप में यानि राश्ट्रिय राजमार्ग के रूप में आपका डेवलप किया जाएगा तो ध्यान दीजिएगा कि जो आपका रामवन गमनपत है रामवन गमनपत के अंतरगत उसके कार्य योजना के अंतरगत कितना किलोमेटर लंबा सड़क तयार किया जा रहा है कितना किलोमेटर लंबा सड़क विक्सित किया जा रहा है तो ध्यान दीजेगा वो है आपका बाइस सो साथ किलोमेटर ठीक है नेक्ट देखिए नेक्ट है आपका रोका छे का अभियान रोकाच्छे का अभियान देखिए जो मुख्यमंत्री भुपेश बगेल जी के द्वारा प्रदेश के जो किसान है उनसे अपील की गई है जो रोकाच्छे का अभियान है ये आपके खरीब पसलों की सुरक्षा और पसों की खुले में चराई को रोक लगाने के लिए ये अभ साल जो है ये जो मवेशी है वो आपके खेतों में घुज करके फसलों को चर लेते हैं जिसे किसानों को नुकसान होता है तो इस साल जो है इन खरीब पसलों की सुरक्षा और पसों की खुले में चराई पर रोक लगाने के लिए मुख्यमंत्री भुपेश बगेल जी के 2020 टकी अभ्यान चलाया जाएगा जिसमें आपके गाव और गौठानों में यह विवस्ता की जाएगी जो भी मवेशी है उन मवेशियों को आपके गौठानों में रत करके उन्हें उनके चारा का बंदोबस्त किया जाएगा ताकि वो मवेशी गौठानों से बाहर आ करके खुले में चराई करके किसानों को नुकसान न पहुचाए ठीक है तो ये है आपका रोका छे का अभिया ठीक नेक्स्ट देखिए नेक्स्ट है आपका भारत नेट परियोजना भारत नेट परियोजना जो की दुर्गम छेत्रों में इस्थिद ग्राम पंचायतों को अप्टिकल फाइबर के माध्यम से नेट connectivity प्रदान करता है ठीक है तो इस आपका आपके इस नारायन पुर जिले के आपके 44 ग्राम पंचायतों को जोड़े जाने का लक्षा है तो इन 44 ग्राम पंचायतों में 44 ग्राम पंचायतों को भार्त नेट परियोजना के आंतरगत आपको जोड़ा गया है ठीक है Next देखिये प्रधान मंत्री गरीब कल्यान रोजगार अभ्यान देखिए ये तो फिलाल हमारे 36 गर्ण का current affair नहीं है लेकिन फिर भी important है देखिए ये जो आपका प्रधान मंत्री गरीब कल्यान रोजगार अभ्यान है इसका सुभारम किया गया आपके 20 जून 2020 को 20. Jump 2020 को इस प्रधान मंत्री गरीब कलियाण रोजगार अभ्यान को सुभारब किया गया कहां से किया गया तो आपके प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी जी के द्वारा आपके बिहार राज्ये के खगडिया जिले के तेली हार ग्राम से इस योजना या इस अभ्यान की शुरुवात की गई इस अभ्यान का उद्देश से क्या है इस अभ्यान का उद्देश से प्रवासी मजदुरों को गाउ में ही रोजगार उपलब्द कराना ठीक है प्रवासी मजदूरों को उनकी योग्यता के आधार पर प्रवासी मजदूरों को उनके गाउ में ही रोजगार उपलब्द कराना जैसे कि आप सभी को मालूम है कि कोरोना संक्रमन के बाद बहुत से जो प्रवासी मजदूर है वो अलग-अलग राज्यों में फसे हुए थे, जिसके बाद लॉक्डाउन खुला और सभी की सभी अपने गाउं में वापस आ गए तो ये जो प्रवासी मजदूर है इन्हें अपना आज जीवीका के लिए दूसरे राज्यों में जाना ना पड़े इसके लिए जो प्रधान मंत्री आपके नरेंदर मोदी जी के द्वारा एक अभ्यान लाया गया है एक योजना लाया गया है प्रधान मंत्री गरीब कल्यान रोजगार योजना इस योजना के अंतरगत आपके जो प्रवासी मजदूर है उन्हीं के गाव में रोजगार उपलब्ध कराया जाएगा इसके अंतरगत जो है आपके 6 राज्यों के 116 जिलों को शामिल किया गया है और इन 6 राज्यों में हमारा 36 सामिल नहीं है इसे ध्यान देना है जो आपका प्रधान मंत्री गरीब कल्यान रोजगार जो अभियान है इसमें हमारा 36 सामिल नहीं है छे राज्यों के 116 जिलों को श उतरप्रदेस, तीसरा है, आपका मद्यप्रदेस, चौथा है, राजिस्तान, पाचवा है, उडिसा और छटवा है आपका जारखन, ठीक है, जिसमें से सरवाधिक जिले शामिल है आपके बिहार के, बिहार के 32 जिलों को सामिल किया गया है, और सबसे कम जिले शामिल है आपके तो इतनी बड़ी संख्या में जो आपके प्रवासी मज़ूर वापस लोटे उसके बावजुद भी हमारे 36 रड़ को शामिल नहीं किया गया इसलिए ये अभ्यान से भी संबंदित थोड़ा सा विवाद उत्पन हुआ था ठीक है तो आपका प्रधान मंत्री गरीब कल्यान र राज्य शामिल है ठीक है बिहार के सरवादिक जीले शामिल है और जारखन के सबसे काम ठीक तो आज के वीडियो हम यहीं एंड करते हैं किसी प्रगार डाउट हो तो आप नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं चैनल पे नहीं तो चैनल को सब्स्राइब कर दीजेगा लाइक और शेयर जलू किजेगा धन्यवाद